संत लीला माला में आज प्रस्तूत है बाबा नीम करोरी की अधभुत लीलाओ की अगली कड़ी बात उस समय की है जब फटेगड फरुकापाद जन्पद में केंद्रिय कारागार में राम लीला का आयोजन होना तैह हो चुका था केंद्रे कारगार के जो अधिक सक होते हैं वो महराज जी के एक भग्त के बेटे थे राम लीला होने जा रही है तो चेल परसासन उसे अपनी तरफ से अच्छा करवाने की कोशिस करता है अब राम लीला के इस आयोजन पर जेलर ने अपने पिताजी से कहा कि अगर महराज जी आजाए दो मिनट के लिए तो मज़ा आजाए मज़ा मतलब आनंद आजाए महराज जी के पास नुएदन पोचता है उनके पिताजी के दोरा और महराज जी कहते हैं ठीक है हम आते हैं अब महराज जी आम उन्तरन पर वहाँ पहुँचे गटना क्या होती है महराद जी जेल के अंदर है कैदियों के बीच में है वहां रामलिला के पात्र सजे हुए खड़े हैं और उस समय जेलर सहाब कहते हैं महराद जी इसने ये अपराद किया था इसमें इसे सजा हुई है ये यहां पर सतरुहन की भूमी का में है इसने ये अपराद किया है इतने समय की से जेल हुई है और ये भhrत की भूमी का में है इस परकार से भो उनका इंट्रोडेक्शन करवा रहा है और बढ़ा खुस है कि बाबा नीम करोरी आये है और एक रुत्वा भी होता है कि कहा कैदी और कहा हुआ दिखसक सुप्रिटेंडेंट तो बड़ा संकोच वसकैदी अपने आपको मैसूस कर रहे हैं महराज जी ने कहा भगत से कि जरा आरती लाओ तत्काल आरती लाई गई और महराज जी ने जो वहां राम लिला के पात्र थे उनकी आरती उतारने शिरू कर दी इधर जो उनका महराज जी का भगत का बेटा था अधिक सक था वो देख रहा है हम जिन पर रोज रोव गाड़ते हैं वो ये महराद जी तो आरती उतार रहे हैं और इसके बाद महराद जी ने एक काम और कर दिया जो राम की भूमिका में था जो बंदा उसके पैर छूली है आप तो अधिक सक मोधे सरम से गड़ गए क्योंकि उनका वेवार जो उनके परती था वो एक कैदी वाला ही था स्री राम की भूमिका में भी उनके अंदर वो एक कैदी देख रहे थे उनका उनके परती जो वेवार था वो ज़्यादा अच्छा नहीं था और महराजी का ये वैफार उनके दम्ब को तोड़ता हुआ नजर आ रहा है महराजी ने क्योंकि राम मिले जिस रूप में भी मिले नमन करना ही था तो मित्रो स्थान कोई भी हो कैसा भी हो वैक्ति को अपनी सालिंता नहीं खोनी चाहिए पद आते हैं सले जाते हैं समय का पईया कहीं का कहीं पहुचा देता है